तो कहानी में हम देखते हैं कि संजय रीना के साथ शादी करके इसको अपने घर लेकर आता है। वाले से सिर्फ़ एक बहू मांगी थी, लेकिन उसने तो मेरी झोली में चाँद दे दिया। अब दोस्तों इसका देवर भी छिचोरी गर्दी करना शुरू कर देता है, क्योंकि दोस्तों ये अपनी भाभी के कमरे की दीवार की एक ईंट पहले ही निकाल देता है और रात को इस हॉल के ज़रिए अपने भैया और भाभी का कार्यक्रम देखता है। अब संजय अपनी भाभी के साथ सपने देखना शुरू कर देता है और अपने भाभी को अपनी साइकिल पे बिठाकर अपने गाँव की सैर कराता है। अब दोस्तों उसके बाद ये थक जाता है और घर पर आता है तो इसकी भाभी इसके जिस्म पर शहद लगाकर इसकी सारी थकान दूर कर देती है। तो उसके बाद संजय अपनी भाभी को पटाखा बोलता है तो इसकी भाभी बोलती है कि देवर जी, सपने देखना अच्छी बात नहीं है। इतना बोलते ही दोस्तों अचानक से इसकी आंख खुल जाती है और इसके सारे अरमान मर जाते हैं। अब लोंडे पर रुका नहीं जाता और ये अपनी भाभी को पकड़ लेता है तो इस पर इसकी भाभी बुरा मान जाती है और अपने देवर को बोलती है कि देवर जी, ये तुम मत भूलो कि मैं तुम्हारे भैया की पत्नी हूँ। अगर मैंने उनको बता दिया कि तुम्हारे मन में मेरे लिए क्या चल रहा है तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। और दोस्तों फ़िलहाल तो ट्रेलर यहीं पर समाप्त हो जाता है।